आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूटूब चैनल इंडियन ग्रहीनी में अगर आपको मेरे वीडियोज पसंद आते हैं तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए आज मैं आपके लिए लाई हूँ बतुआ की पकोड़ी वाली कड़ी जो की नौर्थ इंडिया में ज़्यादा तर पसंद की जाती है तो आईए देखते हैं इसकी रेसिपी सबसे पहले हम बतुआ को बारिक काट लेंगे उसके बाद पानी में अच्छे से दो लेंगे फिर एक उबाल आने तक या फिर पांच मिर्ट तक हम इसको बॉइल कर लेंगे बॉइल होने के बाद आप हम इसको चान लेंगे अब कड़ी बनाने के लिए हम खट्टा धही लेंगे उसमें बेसन डालेंगे और फिर उसमें स्वाद अनुसा नमक, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च डालकर उसका बेटर रेडी कर लेंगे ये देखे हमारा बेटर रेडी हो चुका है अब हम इस बेटर को उस बरतन में डाल देंगे जिसमें हम एक्च्छल में कड़ी बनाना चाहते है अब हम उसमें अपनी क्वांटिटी के अनुसार पानी एड़ करेंगे पानी डालने के बाद हमने पहले से ही जो बत हुआ बॉल करके रखा हुआ था उसका आदा बत हुआ हम इसमें डाल देंगे सब मिक्स करने के बाद अब इस बरतन को हम गैस की फ्लेम पे रख लेंगे जब तक हमारी कड़ी बनके रेडी होती है तब तक हम उसके लिए पकोड़ी रेडी कर लेंगे उसके लिए हमने जो पहले आदा बत हुआ बचाया था उससे हम बैटर बना लेंगे और पकोडिया रेडी कर लेंगे पकोडियों को रेडी करके हम उसको पानी में डाल देंगे ताकि वो सौप्ट हो जाए देखिये थोड़ी देर हो चुकिये हमारी कड़ी भी बनके रेडी हो चुकिये तो अब हम इन पकोडियों को हलके हाथ से निचोड़ के कड़ी में डाल देंगे अब हम कड़ी के लिए तड़का रेडी कर लेंगे तड़के के लिए हमने एक छोटी पैन में घी ले लिया है और फिर घी गरम होने के बाद हमने उसमें जीरा, मैथी, हिंग, सूखी हुई लाल मिर्च और लाल मिर्च पाउडर डाल कर हमने तड़का रेडी कर लिया है आप चाहू तो तड़के में प्याज, टमाटर, अद्रक, हरी मिर्च भी डाल सकते हों वैसे इसका जो ट्रेडिशनली टेस्ट है वो हिंग से आता है तो आप तड़के में हिंग डालना मत भूलिएगा देखिए कितनी माउथ वाटरिंग टेस्टी पथुआ की पकोड़ी वाली कड़ी बनके रेडी हो गई है अब आप इसे बाजरे की रोटी या फिर साधा रोटी और चावल के साथ गर्मा गरम परोशिये और इसका लुद पुठाइए अगर आपको मेरी ये रेसिपी आई है तो प्लीज इसे शेर कीजिए थैंक यू सो मच